आज अटल जी के देह अवसान के साथ ही भारतिय रादनिती के आकास का दुरूत आरा नहीं रहा आटल जी बहुमुकी प्रतिबा के धनी थी इनके जाने के साथ ही देश ने एक अजाज सत्रू रादनेता खोया है पत्रकारिता ने एक सवभावगत पत्रकार को खोया है देश की संसद ने सन सतावन से संसद में गरिबों की और देश की आवाज बने हुई आवाज को खोया है भारतिय जनसंग से स्तापक सदस्य और भाजपा ने अपना पहला राष्ट्री अध्यक्स खोया है और करोडों युवाओं ने अपनी पिरेणा को खोया है अटल जी के न रहने से देश की रादनिती में जो रिक्तता खड़ी हुई है वो रिक्तता को लंबे समय तक भरना असंभव है अटल जी का व्यक्तित्व बहु आयामी होने के साथ साथ एक कुसल संग अठक के नाते पहले जनसंग और बाद में भारतिय जनता पारिटी की नीव को डालना और एक बीज में से वटवरुक्स बनाजने तक की यात्रा को अटल जी ने हम सभी कारे करता हूँ का मार्दर्सन किया देश बक्ती की जहां पर भी संसद में जरूरियात होती थी अटल जी उसके आवाज बने नकेवल भारतिय जनता पार्टी समुकी जी संसद का विश्वास होता था कि अटल जी जो कहेंगे वो देश के हीत में होगा और आज मैं मानता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी के लिए तो ये अपूर्णिय शती है इसकी पूर्ती कभी हो नहीं सकती परंटु देश के सार्वजनिक जीवन में भी अटल जी जैसे व्यक्तित्व के जाने से एक अपूर्णिय अक्षती हुई है मुझे लगता है इसकी पूर्ती होना असंभव है अटल जी ने कई सारे मौकों पर चाहे वो इमर्जन्सी के खिलाब की लड़ाई हो चाहे कस्मीर में कस्मीर के लिए यूएन में आवाज बुलंद करनी हो चाहे दलगत रादनिती से उपर उठकर बंगलादेश की लड़ाई के वक्त स्टेंड लेना हो चाहे हिंदी को प्रमुकता से देश में फैलाव के लिए आगे ले जाना हो चाहे एक बैलेंस नेता एनाते समस्याओ का समाधान करने की दिशा में पुरे देश को समाधान देने हो अटल जी ने हमेशा भारतिय जनता पार्टी के सिर्फ नेता के एनाते काम नहीं किया सारवजनिक जीवन के एक देश भक्त नेता एनाते पुरे देश का माधदर्शन किया है आज मैं भारतिय जनता पार्टी की और से भारतिय जनता पार्टी के दुनिया भर में फैले करोडों कारे करता और समर्थकों की और से गहरे दूख की समवेदना व्यक्त करता हूं और आज हम भारतिय जनता पार्टी के सभी कारे करता संकल्पवान होते हैं कि अटल जी जो काम छोड़ कर गए हैं वो पार्टी के मिशन को हम आगे ले जाएंगे। मित्रो अभी साड़े नौ बजे से अटल जी के अंतिम दर्शन के लिए यहाँ पर उनके निवास्तान पर ही व्यवस्ता की गई है। सुबे साड़े साथ से साड़े आट बजे तक यहीं निवास्तान पर भी अटल जी के अंतिम दर्शन होंगे। नौ बजे उनके पार्थीव सरीर को भाजपा मुख्या लए छे ए दिन्दयल मार्ग पर ले जाया जाएगा। और एक बजे उनकी अंतिम यात्रा निकलेगी और चार बजे राष्ट्रियस मुती स्थल पर उनके अंतिम संस्कार किये जाएगे। मैं जानता हूँ व्यक्ति के जाने से विचार खतम नहीं होते हैं। व्यक्ति के जाने से विचारदाराए उनके कर्तुतों के गारण ज्यादा द्रड होती है आंदोलन और पैने होते हैं। वास्वासन देता हूँ अटल जी का परिवार भारती जन्ता पार्टी के कारेकरता और अटल जी के चाहने वाले दलों से भी उपर उठकर दुनिया भर में जो बिखरे हुए हैं सभी को ये दूख सहन करने की परमात्मा सक्ति दे।